गुड मॉर्निंग कलीसिया। और आज के लिए डिवोशन के लिए पहले कुरिन्थियों के दूसरे अध्याय पे चलते हैं और वर्स नंबर पाँच से नौ इसके बारे में बात करेंगे। ना ये वर्सेस को आप पढ़ सकते हो और हमारा शीर्षक जो होगा वो होगा हमारी आत्मिक पहचान और आत्मिक जीवन शैली। इसके बारे में कुछ पॉइंट्स होंगे तो कुछ पॉइंट्स आज बात करेंगे और बाकी के बाद कल डिवोशन में बात करेंगे। ओके, सो पहला कुरिन्थियों का दूसरा अध्याय पंक्ति नंबर पाँच से लेकर पंक्ति नंबर नौ तक आप पढ़ सकते हैं आज के लिए। और हमारी आत्मिक पहचान, ये हमारी क्या आत्मिक पहचान है? क्या हमारी आत्मिक पहचान ये है कि शैतान हमारी जो गलतियाँ और हमारे कई विश्वासी इसमें जीते हैं अपनी, उनकी पहचान क्या है? मैंने कल क्या किया, शैतान मेरे बारे में क्या बोल रहा है। वो शैतान का काम क्या है? वो आंकड़े दिखाएगा, कितनी बार आप गिरे, कितनी बार आपने कमजोरी आई, कितनी बार ये, और कई लोग अब उसको अपनी आत्मिक पहचान बना लेते हैं। लेकिन यीशु मसीह हमें सच्चाई से शुद्ध करते हैं। और यही एक विश्वासी का जीवन है कि हम जो परमेश्वर ने हमारे बारे में कहा है उसके लाइक उसकी वो हमारी फाउंडेशन है, वो हमारी नींव है, उसके अनुसार हम जीते हैं। शैतान क्या कह रहा है और शैतान क्या हमारी आंकड़े और हमारी गलती और हमारी कमजोरियाँ दिखा रहा है, उसके आधार पर हम नहीं जीते हैं। लेकिन जो परमेश्वर ने हमारे बारे में कहा है उसके बारे में, उसके अनुसार हम जीते हैं। तो आज के लिए और कल के लिए कुछ पॉइंट्स हैं कि ऐसी कुछ बातें जो हमें कभी नहीं खोनी चाहिए हमारे जीवन में, उसके बारे में बात करेंगे। तो आज के लिए पहला पॉइंट, कौन सी ऐसी बातें हैं जो हमें कभी नहीं खोनी चाहिए हमारे जीवन में? क्यों? क्योंकि ये बातें परमेश्वर ने हमसे कही हैं और ये हमारे आत्मिक जीवन के लिए और आत्मिक पहचान के लिए दोनों के लिए जरूरी है। पहला, अनुग्रह के लिए तुम्हारी भूख कभी नहीं खोना, स्वीकार करते रहो। शैतान अनुग्रह नहीं देता है, शैतान दोष देता है, लेकिन परमेश्वर हमें अनुग्रह देता है। और हम देखते हैं कि हमें अनुग्रह पर अनुग्रह मिला है। यूहन्ना एक सोलह में अनुग्रह पर अनुग्रह, याद है हमने एक संदेश किया था कि संसार में जो हमें अनुग्रह पे अनुग्रह परमेश्वर जो हमें देता है वो समुद्र की लहरों की तरह है। याद है वो संदेश? अनुग्रह पर अनुग्रह परमेश्वर हमें दिया है। अपने लिए, अपने जीवन में अनुग्रह की भूख को कभी नहीं खोना। दूसरा पॉइंट, तुम्हारी आत्मिक प्रेरणा को कभी नहीं खोना। हमें बुलाया गया है, हमारी बुलावट है कि एक तरीके से जीना है। किस तरीके से जीना है? विश्वास से। इब्रानी ग्यारह, हमें विश्वास से जीना है। ये हमारी पहचान है और ये हमारी जीवन शैली है। संसार हमें बहुत से तोहफे दे सकता है, बहुत सी जगह से भटका सकता है, लेकिन इसकी लालसा में नहीं गिरना।
जो तुम्हारी आत्मिक प्रेरणा है, उसे कभी मत भूलना, उसे खोना नहीं कभी। याद है, इब्रानी ग्यारह में मूसा ने कहा कि उसने अनदेखी बातों को देखा। क्यों? क्योंकि वो विश्वास से जी रहा था। मैं फिरौन का बेटा नहीं हूँ, महल मेरा नहीं है, ये सेना मेरी नहीं है, ये महल मेरे नहीं है, ये धन मेरा नहीं है, मैं परमेश्वर का हूँ। कई बातें हमें लालसा में डाल के परमेश्वर से दूर ले जा सकती उनमें से धन है, स्त्री है, लोभ है, लालच है, ये हमें ले जा सकते हैं। विश्वास से जीना, अपनी आत्मिक प्रेरणा को कभी नहीं खोना। तीसरी चीज, खोए हुए लोगों के लिए प्रेम। खोए हुए लोगों के लिए प्रेम कभी नहीं खोना। वो प्रेम जो तुम्हारे दिल में है खोए हुए लोगों के लिए, उसे कम मत होने देना। जिस दिन वो प्रेम कम हुआ, उस दिन तुम अपने लिए जीना शुरू करोगे, परमेश्वर के लिए नहीं। इस प्रेम को कभी कम होने मत देना। खोए हुए लोगों के लिए दर्शन को कम होने मत देना, नहीं होने देना है। ये हमारी आत्मिक पहचान है, ये हमारी जीवन शैली है। चौथी चीज, तुम्हारे आशीषों के लिए परमेश्वर को धन्यवाद देना, ये कभी मत खोना। कई लोग हैं जो परमेश्वर के आशीषों को भूल जाते हैं और अपनी तकलीफों को बड़ा बनाते हैं। मैंने पिछली बार संदेश में भी कहा था कि विश्वासी कभी इस तरह से होते हैं कि अपनी आशीषों को रेत में लिखते हैं और परमेश्वर को धन्यवाद नहीं देते, लेकिन अपनी तकलीफों को जैसे एक तस्वीर बना के अपने घर में सजा के रखते हैं। जब हम धन्यवाद देना बंद करेंगे, परमेश्वर के आशीष हमारे जीवन में उस पर ध्यान देना बंद करेंगे, तो जीवन में कड़वाहट आ जाएगी और हर चीज बुरी लगेगी, हर चीज में निराशा होगी। इसलिए उसके आशीषों के लिए उसे धन्यवाद देना, इस आत्मा को, इस भावना को कभी खोना नहीं। नहीं याद आ रहा है? पाँच मिनट लो और सिर्फ पाँच चीजों की याद कोशिश करो, पाँच चीजें याद करने के लिए जिसके तुम परमेश्वर को धन्यवाद दे सकते हो। अपने आप तुम्हारा मूड बदल जाएगा। परमेश्वर को उसके आशीषों के लिए धन्यवाद देना, ये कभी खोना नहीं। पांचवी चीज, बाइबल की जो धारणा है, जिस बातों के ऊपर आपकी कन्विक्शन है, जो आपने ठान लिया है कि इस शैली से मुझे जीना है, उसे कभी खोना नहीं। बाइबल पवित्र है, बाइबल परमेश्वर का वचन है, बाइबल में कोई गलतियाँ नहीं है। बाइबल हमारे जीवन के लिए, हर परिस्थिति के लिए, हर क्षेत्र के लिए उसमें हमें दिया गया है कि किस तरह से हम जी सकते हैं, और सब कुछ अनुग्रह के द्वारा है। कोई भी चीज बिना अनुग्रह के नहीं है। ये कानून की किताब नहीं है, ये अनुग्रह की और प्रेम की किताब है। जो बातें तुमने सीखी हैं, उन बातों को धारणा दी है, ये मेरी कन्विक्शन है, उन बातों को, बिब्लिकल बातों को, उस धारणा को कभी खोना नहीं।
जिस दिन उन बातों से मुड़ोगे, आप आसानी से पाप में गिर सकते हो। उन धारणाओं को खोना नहीं। और आखिरी में, परमेश्वर की देह यानी कलीसिया के संग अपने संबंध को कभी खोना नहीं। देखो, लॉकडाउन के समय में कई सारे लोग बोल सकते हैं, चर्च नहीं है तो मैं इसे क्यों फ़ोन करूँ, इससे क्यों मिलूं, इससे क्यों बात करूँ, अरे जूम पे मिल लेते अरे ये देख। नहीं, ये देह है। अगर इस छोटी उंगली में भी चोट लगेगी ना तो पूरे देह को तकलीफ़ होती है, पूरे शरीर को तकलीफ़ होती है। छोटी सी उंगली में चोट लगती है पैर में तो पूरे शरीर को तकलीफ़ होती है। कई सारे भाई बहन हैं जिनके जीवन में शायद तकलीफें चल रही हैं, प्रॉब्लम हो रहे हैं, तनख्वाहें नहीं मिल रही हैं, नौकरी खो दी है, हमें नहीं पता। कोई अकेलापन महसूस कर रहा होगा, हमें नहीं पता। लेकिन इस संबंध को खोना नहीं, इस संबंध को खोना नहीं। संगति को ढूंढो और जहाँ संगति मिलती है वहाँ जाओ, मिलो, प्रार्थना करो, फ़ोन करो, अकेलापन मत रह। मेरा जीवन है, मैं जो जिस तरह से जीना है मैं जीऊँगा। नहीं, ये संगति का जीवन है, इसे खोना नहीं, इस संबंध को खोना नहीं। एक दिन तुम्हें भी ज़रूरत पड़ेगी, उस दिन कहाँ जाओगे? देह में। ये परमेश्वर ने इस देह को बनाया है एक दूसरे के लिए। तो आज के लिए इतना ही। याद रखेंगे फिर से इन छह चीजों को। अनुग्रह के लिए भूख, मेरी आत्मिक प्रेरणा, खोए हुए लोगों के लिए प्रेम, आशीषों के लिए धन्यवाद, करेक्ट, बाइबल पे आधारित हमारी धारणाएँ और कलीसिया से हमारा संबंध। ये हमारी जीवन शैली है, ये हमारे जीवन की सोच है, ये हमारी पहचान है। हम आंकड़ों के अनुसार नहीं जीते हैं, हम सच्चाई के अनुसार जीते हैं जो यीशु मसीह ने हमें दिया है। आमीन। कल आपसे फिर मिलेंगे और बाकी बातें, बाकी छह पॉइंट जो हैं वो कल आपसे बात करेंगे। परमेश्वर आपको आशीष दे, आपका दिन भला हो और आपके द्वारा कोई ना कोई आज यीशु मसीह को जान सके, यही हमारी प्रार्थना है। आमीन।